हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गुंजन और Gunjan's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं kalakand की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। kalakand बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई है। यह बहुत ही सॉफ्ट एंड दानेदार बन के रेडी होता है और यह मार्केट से भी अच्छा बन सकते हैं। तो आप भी इसको घर पे ट्राई कीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो kalakand बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक टेबल स्पून घी यूज़ करेंगे और इसको डाल के हम इसमें थोड़ा सा मेल्ट होने देंगे घी को। तो देखिए घी मेल्ट हो गया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक कप पनीर ली हूँ जिसको क्रम्बल कर ली हूँ और इसको मीडियम फ्लेम पे हमें इस तरीके से चलाते हुए दो तीन मिनट तक भूनना है, ज़्यादा देर नहीं। ऐसे भूनने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। उसके बाद मैंने यहाँ पे मिल्क मेड लूँगी आधा कप और इसको भी डाल के हमें मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हाफ टेबल स्पून इलायची पाउडर ऐड करेंगे और डाल के इसको हमें इस तरीके से चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे चार मिनट तक, चार से या पाँच मिनट लगेगा आपको। उसके बाद ये ठीक हो जाएगा। ठीक होने तक हमें इसको पकाना है इस तरीके से। तो देख सकते हैं ठीक हो गया है। अब मैं गैस के फ्लेम को बंद कर दूंगी। अब मैं इस प्रोसेस को थोड़ा फास्ट करूँगी क्योंकि इसके बाद जमने लगता है। तो मैंने यहाँ पे एक प्लेट ली हूँ और उसमें मैं घी पहले से लगा ली थी और इसको हम फटाफट से इसमें डाल देंगे। तो देखिए मैं इसमें डाल दी हूँ और डाल के स्टेपुलर से इस तरीके से हमें सेट कर देंगे, चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे और स्पून के साथ ऐसे ऐसे साइड साइड से इस तरीके से कर देंगे, या फिर आप स्वीट ट्रे जो आता है उसमें भी इसको बना सकते हैं। उसके बाद मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करूँगी। तो मैंने यहाँ पे बादाम थोड़ा सा डाल दी हूँ, या इसके बिना भी आप बना सकते हैं, यह ऑप्शनल है। उसके बाद पंद्रह मिनट तक हम इसको ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम कट लगा देंगे क्योंकि पूरा जब ठंडा हो जाएगा उसके बाद कट करने से से टूटता है, इसलिए पहले ही कट लगाना कंपलसरी है। और इसको हमें ठंडा होने के लिए घंटे के लिए रख देंगे तो अच्छे से सेट हो जाएगा। तो देखिए एक घंटा हो गया है। मैं आपको एक पीस निकाल के दिखाती हूँ। तो देखिए कितना बढ़िया मेरा एक kalakand बन के रेडी हो गया है, बिल्कुल दानेदार और सॉफ्ट, या मार्केट से भी अच्छा बना है और फ्रेश बना है। ऐसे आप भी बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। इसको बनाना बहुत ही आसान है। यह बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है। यह बिल्कुल दस मिनट में बन के रेडी हो जाती है ये मिठाई। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और पसंद आए मेरे वीडियो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, इससे हमारी वीडियो के सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। Thank you.